Hi friend, technical Chandu YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आ, हम AC सप्लाई से फ़ोन को चार्ज क्यों नहीं करते हैं। ठीक है, आपके दिमाग में कभी ना कभी तो ये क्वेश्चन आया ही होगा कि हम अपने फ़ोन को एसी सप्लाई से चार्ज क्यों नहीं करते हैं। अभी अभी कुछ लोगों के दिमाग में ये आता होगा कि अरे यार हम तो एसी सप्लाई से ही तो अपने फ़ोन को चार्जिंग करते हैं, क्योंकि हम एडाप्टर लगाते हैं तो एसी सप्लाई में ही तो लगाते हैं। तो हाँ फ्रेंड, आप एडाप्टर लगाते हैं जो कि एसी सप्लाई में लगाते हैं, परंतु वो एडाप्टर जैसे कि मान लेते हैं एडाप्टर हो गया, ठीक है, ये जो दो पिन आप लगा दिए एसी सप्लाई में, यहाँ पे 220 वोल्ट दे दिए, ठीक है, लेकिन आउटपुट में जो निकलता है वो मेरे के छः वोल्ट ही निकलता है, जो कि डीसी होता है, ठीक है, और अंदर जो होता है वो ट्रांसफार्मर लगे होते हैं और रेक्टिफायर लगे होते हैं। तो इन सब चीज़ों इन सब चीज़ों से ये जो है कि एसी को डीसी में बदल करके उसके बाद आउटपुट में जो है वो डीसी प्रदान करते हैं, ठीक है। डीसी जैसे अडेप्टर जो होता है आजकल के जो आते हैं फ़ोन के, वो तो छः वोल्ट दो एम्पियर के होते हैं। तो ये सब जो होते हैं ये डीसी निकलता है, तो हमारा फ़ोन डीसी से ही चार्ज होता है, हम एसी से नहीं बोल सकते चार्ज होता है। लेकिन हमारा हमारा टॉपिक ये है कि हम अपने फ़ोन को एसी सप्लाई से ही चार्ज कैसे करें। तो अभी भी कुछ लोगों के दिमाग में ये होगा कि अरे यार एसी सप्लाई से एसी सप्लाई में तो बहुत ज़्यादा पावर होता है, 220 वोल्ट होता है, और वो भी एसी सप्लाई तो उससे हम चार्ज करेंगे अपना फ़ोन तो ब्लास्ट हो जाएगा। तो फ़ोन ही नहीं बैटरी भी हो बैटरी भी हो तो वो भी ब्लास्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड आप वो सही कह रहे हैं कि अगर 220 वोल्ट एसी सप्लाई से अगर हम चार्ज करते हैं तो ब्लास्ट होगा ना, लेकिन अगर हम वहीं पर 220 वोल्ट के बाद यहाँ पर अगर ट्रांसफार्मर लगा करके बारह वोल्ट, तो यहाँ पे 220 वोल्ट से 12 वोल्ट जो ट्रांसफार्मर के आउटपुट में प्रदान होता है वो हमारा जो होता है कि एसी सप्लाई होती है, ठीक है, उसको हम डीसी नहीं बोलते, उसकी फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज होती है। हाँ, तो ये एसी सप्लाई होती है। तो क्या हम सिर्फ ट्रांसफार्मर लगा करके आउटपुट लेकर के बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, या तो फिर अपने फ़ोन को यहाँ पे लगा करके चार्ज कर सकते हैं। छः वोल्ट का भी ट्रांसफार्मर आता है, तीन वोल्ट का भी आता है, बारह वोल्ट का भी आता है, नौ वोल्ट का भी आता है, तो हम कोई भी ट्रांसफार्मर लगा सकते हैं। एसी सप्लाई में कम एसी भी बदल सकते हैं, नौ वोल्ट बारह वोल्ट भी बदल सकते हैं, तो उसमें कोई वो परेशानी नहीं है। लेकिन अब ये यहाँ पे टॉपिक आता है, क्या हमारा ऐसे चार्ज हो सकता है ट्रांसफार्मर लगाने के बाद। तो फ्रेंड हम आपको बता दें कि एसी सप्लाई से हमारा फ़ोन चार्ज नहीं होता है, और क्यों नहीं होता है इसके बारे में आज हम जानेंगे। कि जैसा हम जानते हैं फ्रेंड कि हमारे पास दो प्रकार की सप्लाई होती है, दो प्रकार की सप्लाई है, जो कि एक है एसी सप्लाई, ठीक है, और दूसरा है डीसी सप्लाई, ठीक है। हम इसके फ्रीक्वेंसी सिंबल के बारे में समझते हैं। तो डीसी सप्लाई का जो होता है, जैसे डीसी सप्लाई आ गया, ठीक है, तो हम डीसी सप्लाई को समझते हैं। तो डीसी सप्लाई का जो होता है वो ऐसे सीधी रेखा में चलती है, ठीक है। डीसी सप्लाई जो है ऐसे सीधी रेखा में चलती है, जो कि हमेशा जैसे कि हम ऊपर का जो होता है वो प्लस होता है, नीचे का माइनस होता है, ठीक है। तो डीसी सप्लाई जो है वो सीधी रेखा में सिर्फ प्लस में चलती है। तो हम अगर डीसी सप्लाई से कोई भी बैटरी को कनेक्ट कर देते हैं, यहाँ पे बैटरी प्लस हो गया, यहाँ पे माइनस हो गया, अगर बैटरी को कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे प्लस चार्ज मिलेगा, वो हमेशा चार्ज ही होता रहेगा। लेकिन अब हम एसी सप्लाई के फ्रीक्वेंसी सिंबल को समझे तो यहाँ पे जैसे कि है तो AC सप्लाई का सिंबल जो होता है ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे चलता है, ठीक है, उसका फ्रीक्वेंसी ऐसे होता है। तो जैसे कि हम हम आपको बता दें कि जैसे कि आप जानते ही होंगे कि एसी सप्लाई का जो होता है, एसी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, वो होती है इंडिया की फ्रीक्वेंसी जो है वो पचास हर्ट्ज़ है, ठीक है, और अदर देशों की कुछ देशों की है जो कि साठ हर्ट्ज़ है, लेकिन हमको पचास हर्ट्ज़ के मतलब है क्योंकि ये मेरी इंडिया की फ्रीक्वेंसी है। तो ये जो पचास हर्ट्ज़ है, पचास हर्ट्ज़ का मतलब ये होता है कि वो एक सेकेंड में कितने बार ये चक्कर लगा रहा है पूरा करती है। ये जो है यहाँ से पूरा करके यहाँ तक आने में एक चक्कर इसको माना जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही वो एक सेकेंड में पचास बार हमारा पचास साइकिल पूरा होता है, तो मेरा जो है कि पचास हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पूरी होती है। तो इस प्रकार से जब मेरा देखिए, जैसा कि हमने इसमें बताया था कि ऊपर वाला जो है वो प्लस हो जाता है, नीचे वाला जो है वो माइनस हो जाता है, ठीक है। तो जब ऊपर वाला प्लस हो गया तो जैसे कि ऊपर ऊपर से जब हम अगर मान लीजिए हम एसी सप्लाई से ट्रांसफार्मर के आउटपुट से जो एसी सप्लाई निकल रही है उससे हम अगर बैटरी को कनेक्ट भी करते हैं तो जो साइकिल में समझते हैं तो यहाँ पे जब ऐसे घूमेगा, ठीक है, तब तो मेरे बैटरी को चार्ज कर देगा, ठीक है। जब ऊपर का घूमेगा तो ऐसे चार्ज कर देगा, लेकिन वही फ्रीक्वेंसी जब नीचे से घूमेगी तो वही माइनस में चली जाएगी। जब माइनस में चली जाएगी तो बैटरी को डिस्चार्ज कर देगी, फिर ऊपर घूमेगा, फिर चार्ज करेगा, फिर नीचे जाएगा, फिर डिस्चार्ज करेगा, फिर घूमेगा, चार्ज करेगा, फिर नीचे जाएगा, डिस्चार्ज करेगा। तो इस तरीके से मेरी बैटरी अगर जैसे एक सेकेंड में पचास साइकिल घूमता है, मतलब पचास पचास हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है तो पचास साइकिल घूमता है, तो पच्चीस बार वो चार्ज करेगा तो पच्चीस बार डिस्चार्ज भी करेगा एक सेकंड में, ठीक है। तो मेरा बैटरी जो है कि वो जीरो का जीरो ही रह जाएगा। अगर मेरा बैटरी थोड़ा सा भी चार्ज नहीं है तो चार्ज होगा ही नहीं। तो इस प्रकार से जो है कि एसी सप्लाई से जो होता है, ठीक है, एसी सप्लाई का फ्रीक्वेंसी जो होता है, फ्रीक्वेंसी की वजह से वो चार्जिंग नहीं हो पाता है। तो फ्रेंड आज तक अभी तक ऐसा कोई डिवाइस नहीं है जिस जैसे कि एसी सप्लाई से हम अपने बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं बोल सकते कि डिवाइस नहीं है, क्योंकि देखिए जैसे कि हमारा चार्जर जो होता है, बैटरी का चार्जर जो आता है, ठीक है, तो इसमें जैसे कि हम एसी सप्लाई ही तो कनेक्ट करते हैं, लेकिन आउटपुट में जो होता है वो डीसी सप्लाई मिलता है बारह वोल्ट, और इसकी सहायता से हम बैटरी चार्ज करते हैं। तो ये डीसी सप्लाई से ही चार्ज कर रहे हैं, लेकिन हम डायरेक्ट ट्रांसफार्मर के बाद डायरेक्ट उसको हम एसी सप्लाई से चार्ज कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ भी अभी तक नहीं बना हुआ है और हो सकता है भविष्य में बने, लेकिन अभी तक ऐसा कोई संभव नहीं हुआ है कि हम एसी सप्लाई से किसी भी डीसी युक्ति को, बैटरी को या फिर फ़ोन को या पावर बैंक को या लैपटॉप को चार्ज कर सकें, ठीक है फ्रेंड। तो इस इसलिए हम कहते हैं कि एसी सप्लाई से किसी भी बैटरी को या फ़ोन को चार्जिंग करना मुश्किल है, ठीक है। अब चार्जिंग कर भी सकते हैं, हम बता रहे हैं उसको चार्जिंग आप कर भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत ही दिक्कत है, ठीक है। हम उसको चार्जिंग कर लेंगे लेकिन दिक्कत ही दिक्कत है। जैसे कि हम आपको बता दें कि जैसे यहाँ मान लेते हैं कि ये मेरा एक ट्रांसफार्मर हो गया, ठीक है। यहाँ से हमने 220 वोल्ट दे दिया एसी सप्लाई, ठीक है। और यहाँ पे ये देखिए प्राइमरी बाइंडिंग है और यहाँ पे सेकेंडरी बाइंडिंग है, ठीक है। तो मान लीजिए मेरा 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है, तो ये मेरा आउटपुट में 12 वोल्ट जो होता जो देगा वो एसी ही देगा, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए ये पी हो गया, ये एन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक बैटरी मान लेते हैं और बैटरी का ये प्लस हो गया और यहाँ पे माइनस हो गया। तो हम अगर P का प्लस के साथ N का माइनस के साथ अगर जोड़ते हैं तो हम इसमें अगर सप्लाई दे देंगे 220 वोल्ट तो ये इसमें जाने लगेगी सप्लाई, लेकिन ये क्या होगा, बार बार बदलता रहेगा, तो चार्जिंग डिस्चार्जिंग चार्जिंग डिस्चार्जिंग बना रहेगा। लेकिन अगर ऐसा संभव हो जाता है कि हम इसके टर्मिनल को, ये वायर को P को N को कभी प्लस में कभी माइनस, मतलब एक सेकेंड में 50 बार प्लस से माइनस में, माइनस से प्लस में अगर इसको वायर को बदल देते हैं, ठीक है, वायर को दोनों को एक सेकंड में टर्मिनल पॉइंट को बदलते हैं 50 बार, तो मेरा बैटरी चार्ज होगा, जो कि करना अभी तक मुश्किल है, ठीक है, जो कि करना अभी तक मुश्किल है और ये होता भी नहीं है। ऐसा करने से अच्छा है कि हम उसको डीसी में बदल के क्यों ना चार्ज कर ले। इसलिए ये जो है, ये पॉइंट जो है, ये उदाहरण के लिए समझाया जाता है। और वैसे एसी सप्लाई से किसी भी बैटरी को या तो फिर किसी भी फ़ोन को चार्जिंग नहीं कर सकते अभी तक फ़िलहाल में, ठीक है फ्रेंड। तो अगर आपके दिमाग में भी ऐसा क्वेश्चन आता हो फ्रेंड, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। हम ऐसे ऐसे क्वेश्चनों का आंसर देने में बहुत अच्छा लगता है, मज़ा आता है, और ऐसे क्वेश्चनों का आंसर खोजने में भी मज़ा आता है और बड़ा अच्छा है। और आपके दिमाग में अगर ऐसा क्वेश्चन बहुत आता है तो आप मेरे यहाँ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।